तो देखिए मैं जानी चैप्टर बीच में से स्टार्ट करेंगे यार, बिकॉज जो रिफ्लेक्शन है वो रिलेटिवली आसान है। इसमें कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो कि हमें समझने वाली हैं, रिलेटिवली आसान है, इतना कोई पेनफुल नहीं है। जो हमें ठीक तरह समझना पड़ेगा वो है refraction. Refraction refraction की एक लाइन की definition, bending of light is called refraction. Bending of light, light मुड़ जाती है मैडम। अब एक बहुत क्रिटिकल डिफरेंस रिफ्लेक्शन और refraction के बीच में याद रखिए, रिफ्लेक्शन में यार मीडियम डजंट चेंज, जबकि refraction में मीडियम चेंजेस। मीडियम चेंजेस का मतलब क्या होता है मैं अभी दो मिनट में बता देता हूँ। लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है तो परेशानी की कोई बात नहीं है। देखिए आपने छोटी क्लासेस में रिफ्लेक्शन हम समझते ही हैं कि यार ये मिरर लगा हुआ है, यहाँ पर ये इंसिडेंट रे आई, ये रिफ्लेक्टेड रे है, और इसमें एक ये एक लाइन होती है नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब ये होता है कि जो भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उस पर 90 डिग्री का एंगल बना लीजिए, उसको नॉर्मल बोलते हैं। तो जानिए यहाँ तक कोई डाउट है? अब इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए, ये इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे दोनों जो हैं वो सेम मीडियम में है। सेम मीडियम, मीडियम मतलब एयर, मीडियम चेंज तो नहीं हो रहा। मीडियम का मतलब समझ आ गया आपको? बट यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना refraction में तो मीडियम चेंज होता है। मीडियम कैसे चेंज हुआ बोलिए?
Uh, half it is in the glass.
Yes correct. पहले तो एक बात, एक लाइट की बेसिक बात समझ लीजिए कि आप जब किसी भी चीज को देखते हैं तो यहाँ पर आप किसी भी लाइट को अगर, किसी भी चीज को अगर आप देखते हैं तो वो चीज को आप इस, इस वजह से देख पा रहे हैं because light reflects on it and comes back to you. नहीं समझ में आया? मैं जानी, मैं रिपीट करता हूँ। आप किसी भी चीज को देख रहे हैं तो सिर्फ इसलिए देख रहे हैं because light will reflect on it and come back to you. ये बात समझ आ गई? बोलो भाई,
It's a question.
तू लिख ले, जितने भी तेरे क्वेश्चन है लिख ले, लास्ट में बात करेंगे, ठीक है। तो अब जैसे ये लाइट है, ये ये पोर्शन ऑफ पेंसिल जो आप देख रहे हैं वो इसलिए देख रहे हैं मैं जानी क्योंकि लाइट इस से जो लाइट वापस आ रही है आपकी आईज पे वो वाटर के थ्रू ट्रेवल कर रही है और फिर एयर के थ्रू आ रही है। नहीं समझ में आया? मैं समझा नहीं पाया, रिपीट करूं? ये पोर्शन ऑफ पेंसिल जो आप देख रहे हैं तो लाइट रिफ्लेक्ट करके डायरेक्ट आपकी आईज पे जा रही है, तो light is travelling in air only, light का मीडियम चेंज नहीं हुआ, यहाँ तक कोई डाउट है? बट ये पोर्शन ऑफ लाइट जो आप देख रहे हैं, ये वाला पोर्शन ऑफ लाइट जो आप देख रहे हैं, ये वो पोर्शन है जो कि लाइट दो मीडियम्स में ट्रेवल हुई है, एक वाटर में ट्रेवल हुई है और एक एयर में ट्रेवल हुई है। मैं जानी कोई डाउट है? तो refraction में याद रखिए कि जो मीडियम है वो चेंज होगा। यहाँ तक कोई डाउट है? आगे चलें। और एक लाइन की डेफिनेशन यार, bending of light is called refraction. यहाँ तक कोई डाउट है? अब एक वर्ड यूज किया जाएगा, आपकी बुक में नहीं लिखा बट मैं यूज करूंगा। देखिए, ऑप्टिकली रेयर और ऑप्टिकली डेंस, इसका मतलब समझ लीजिए, लिख लीजिए मैडम, जो भी क्वेश्चन है लिख लीजिए। जी बताइए। हाँ तो सुन लीजिए, आराम से सुन लीजिए। तो ऑप्टिकली रेयर और ऑप्टिकली डेंस, अब मैं इसको ऑप्टिकली रेयर और ऑप्टिकली डेंस इसलिए बोल रहा हूँ because this is not, this, this density is not the same density जो कि हम physics में दूसरी जगह पढ़ते हैं। सो फॉर एग्जांपल हम physics में दूसरी जगह पढ़ते हैं कि जो केरोसिन है वो वाटर से लाइट है, या इसकी डेंसिटी कम है, इसकी डेंसिटी ज़्यादा है। ये जो है ये फिजिकल डेंसिटी है। बट जब मैं यहाँ केरोसिन और वाटर की बात करूँगा तो मैं उनकी ऑप्टिकल डेंसिटी की बात कर रहा हूँ। मैं जानी धीरे धीरे समझ आ जाएगा, है ना। तो मैं बोलूँगा optically rare and optically dense, ये दो वर्ड्स यूज करूँगा। अब जो बेंडिंग ऑफ लाइट है उसके पीछे जो रीजन है वो एक लाइन का सिंपल सा रीजन है कि speed of light in different mediums miss जानी वो डिफरेंट है। यहाँ तक कोई डाउट है? फिर से देख लीजिए, bending of light is called refraction. और मैं जानी कोई आपसे पूछेगा कि भैया बेंडिंग ऑफ लाइट होती क्यों है, वो इसलिए होती है मैडम क्योंकि एयर में जिस स्पीड से लाइट चलती है वो जी वो डिफरेंट देन वाटर है। आपने बोल दिया स्लो, बहुत बढ़िया। और अगर यहाँ पर लेट अस अज्यूम, ग्लास होता तो ग्लास में मतलब यहाँ जो स्पीड है ये स्पीड यहाँ पर डिफरेंट होती, ये स्पीड यहाँ पर डिफरेंट होती। यहाँ तक कोई डाउट है? तो because speed of light in different mediums is different, इस वजह से लाइट बेंड कर जाती है। जानी साहब मीडियम तो जो मर्जी आप ले लीजिए, जितने मटेरियल है उतने मीडियम्स हैं। अब जिसमें जिसके मर्जी थ्रू लाइट को पास करा लीजिए। आप ग्लास के थ्रू करवा रहे हैं, आप वाटर के थ्रू करा, अच्छा आप कह रहे हैं जो यूजुअल आता है इन refraction, ओके एक सेकंड, तो मिस्टर जानी जैसे ये लिखे हुए हैं मटेरियल मीडियम लिखा हुआ है, air, ice, water, alcohol, kerosene, quartz, serpentine, benzene, crown glass, rock, salt, मतलब आप जितना मटेरियल चाहें यार उतना मटेरियल जिसके थ्रू आप लाइट पास कराना चाहें। और जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने refractive index लगाया हुआ है, यहाँ तो कोई डाउट है। अब एक चीज़ जो क्रिटिकल चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो शायद आपकी बुक में आपको कंफ्यूजन आए, बट मैं चाहता हूँ आपको कभी कंफ्यूजन आए, वो ये है। शर्मा जी ज़रा ध्यान से सुनिए, ये देखिए यहाँ पर केरोसिन की जो refractive index है वो 1.44 है और वाटर का जो refractive index है वो 1.33 है। अब मैं एक चीज़ यहाँ आपको समझाना चाहता हूँ, जो केरोसिन है फिजिकली वो वाटर से लेस डेंस है, केरोसिन जो है वो वाटर के ऊपर तैरती है, बट ऑप्टिकली जो केरोसिन है वो ऑप्टिकली डेंस है वाटर से। भाई ये बात समझ आ गई तो ठीक है, नहीं समझ आई तो फ्लश कर दीजिए। इसलिए मैं आपको बता रहा कि there is a difference between the physical density and optical density of a medium. ये बात समझ आ गई ठीक है, नहीं समझ आई फ्लश कर दीजिए। मिस्टर जानी आपको जवाब मिल गया आपका। तो जानी साहब जितने आप मीडियम चाहें उतने मीडियम ले आइए, कोई आपको रोक नहीं रहा। सबके refractive index ऐसे टेबल्स मिल जाते हैं, आप जो भी आपको चाहिए आप कर सकते हैं। यहाँ तक समझ आ गया? यहाँ तक ये दो बातें समझ आ गई आपको <coughs> कि bending of light is called refraction, और दूसरा refraction क्यों होती है, because speed of light in different medium is different. ये बात समझ में आ गई? यहाँ तक कोई डाउट है? बढ़िया। अब आपकी बुक में नहीं लिखा हुआ, आपकी बुक में नहीं लिखा हुआ, बट एक फॉर्मूला है, मैं आपको सिर्फ दिखाना चाहता हूँ, डरने की जरूरत नहीं है भाई, इस पर कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा। बट जैसे जानिए अभी आप जब नाइन्थ में जाएँगे या अक्टूबर के बाद आपका वो जो एग्जाम हो जाएगा तो आपको ये दिख ही जाएगा, तो घबराने की ऐसी कोई बात नहीं है। So there is something called a refractive index. Refractive index का मतलब ये होता है कि स्पीड, जैसे speed of light in air upon speed of light in material, यहाँ मटेरियल लिखा हुआ है, आप मीडियम लिख सकते हैं। तो इन दोनों में जो रेशो रहेगी, मैं एज एन एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये लिखे, लिखा हुआ है speed of light in air is three into ten raise power eight, in glasses two into ten raise power eight. तो अगर आप देखेंगे एयर में उसकी जो स्पीड है वो ज़्यादा है और ग्लास में उसकी जो स्पीड है वो कम है। इन दोनों की अगर आप रेशोज लेंगे, बहुत बढ़िया, इन दोनों की अगर आप रेशोज लेंगे तो refractive index 1.5 आपका यहाँ पर आ जाएगा। एयर में उसकी स्पीड इतनी है, वाटर में उसकी जो स्पीड है, जी जी, यहाँ मैं the point that I am trying to make is कि आप ध्यान से ये देखिए, बाकी तो तामझाम चलता रहेगा यार, समझ आएगा नहीं समझ आएगा चलेगा। अगर आप देखिए एयर में स्पीड कितनी है, three into ten raise power eight, glass में स्पीड कितनी है, two into ten raise power eight.
वाटर में स्पीड कितनी है? 2.25 into ten raised power eight. मैं आपको ये पॉइंट दिखाना चाहता हूँ कि देखिए कि जैसे जैसे मीडियम डिफरेंट हो रहे हैं, जो स्पीड है वो डिफरेंट हो रही है, और क्योंकि स्पीड ऑफ वाटर डिफरेंट हो रही है उस वजह से जो वाटर, जो लाइट है वो बेंड करती है। मैं जाने यहाँ तक कोई डाउट है? पक्का? सो फॉर एग्जाम्पल जानिए, इमेजिन कर सकते हैं कि ये ग्लास है, ये वाटर है, तो ग्लास में जो स्पीड है वो ज़्यादा है, आई एम सॉरी, ग्लास में, ग्लास में कम है और वाटर में ज़्यादा है। तो जब लाइट इन दोनों मीडियम के थ्रू फ्लो करेगी तो लाइट की जो स्पीड है, क्योंकि वो चेंज होती है, इस वजह से लाइट बेंड होगी। मतलब लाइट ऐसे सीधी नहीं जाएगी, बेंड होगी। उसका रीजन पता चल गया, due to the speed, due to the difference in speed. अब यार कई बुक्स में, जैसे आपकी बुक में भी शायद इसको समझाने की कोशिश की है, मैं ट्राई करता हूँ यार, नहीं भी समझ आएगा तो चलेगा, समझ आएगा तो भी ठीक है। तो ये देख लीजिए, ये चार लोग आ रहे हैं यार, ये चार लोग आ रहे हैं, थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। जब तक इस पॉइंट पे आप पहुंचेंगे, ये जो बंदा है, ये वाला जो बंदा है, ये एक दूसरे मीडियम में पहुंच चुका है जो कि सैंड है। ये वाले बंदे की स्पीड कम हो चुकी है, बट ये वाला जो बंदा है वो तो टर्मैक पे ही चल रहा है, उसकी जो स्पीड है वो तो सेम चल रही है। तो यहाँ पर आके इसकी स्पीड में डिफरेंस आ गया। इस वजह से अगर आप देखेंगे जो लाइट, ये इनकी जो डायरेक्शन है, ये देखिए यहाँ पर चेंज होगी, ये डायरेक्शन यहाँ चेंज होगी। तो जानिए ये बात समझ आई ठीक है, नहीं समझ आई गोली मारिए, बट ये यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। तो इस एग्जाम्पल में आपको ये बताया जा रहा है कि एक लूज एग्जाम्पल आपको लेके बताया जा रहा है कि यार देखिए जैसे स्पीड चेंज हो रही है उस वजह से ऑफ कोर्स, अ, जो, जो परेड है that will bend. It is an example which is being taken. और ये समझ आए ठीक है, नहीं तो यार आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है। बट जो आप स्किप नहीं कर सकते वो चीज़ें देख लीजिए, जो चीज़ें आप स्किप नहीं कर सकते, यहाँ तो आपके नंबर फंसे हुए हैं। अब देखिए तो मिस्टर जानी, ये जो फिगर है, ये फिगर हमें, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ये फिगर हमें बनानी आनी चाहिए, इसमें हमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। देख लीजिए ये इंसिडेंट रे है, एक सर्टन मीडियम में जा रही है, फिर ये कोई दूसरा मीडियम है, जी, तो the point I am trying to make इसकी इसकी लेबलिंग, ये इंसिडेंट रे है, ये नॉर्मल है। नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है मिस जानी। ये एंगल ऑफ refraction मिस जानी रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में होता है। ये लेबलिंग रट लीजिए, फिर से देख लीजिए। इसको इंसिडेंट रे बोलते हैं, इसको रिफ्रैक्टेड रे बोलते हैं। मीडियम के परपेंडिकुलर जो लाइन है इसको नॉर्मल बोलते हैं। नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल है उसको एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं। रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में ये जो एंगल है इसको एंगल ऑफ refraction बोलते हैं। शर्मा जी कोई डाउट है तो रोकिए। I am not trying to confuse you, but मैं इसी टाइम एसोसिएट कर दूं इसको रिफ्लेक्शन के साथ। देख लीजिए मिस जानी, मिस जानी ये इंसिडेंट रे है रिफ्लेक्शन में, ये रिफ्लेक्शन है, इसमें मीडियम चेंज नहीं होता, एयर में ही बात चल रही है। ये इंसिडेंट रे है, ये मिरर है बेटा, मिरर के परपेंडिकुलर ये नॉर्मल है। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये नॉर्मल है, ये रिफ्लेक्टेड रे है, इसके बीच में जो ये एंगल है ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, इसको एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोलते हैं, वो refraction था। यहां तक कोई डाउट है तो रोकिए। मिस जानी, शर्मा जी आपका कोई डाउट? जानी साहब आपका डाउट? आपका कोई डाउट? अब ये फिर से this is one of the figures which you should रटो भाई, बना लीजिए, तीन चार बार बना के एक बार समझ लीजिए कैसे बनती है। ये क्लाउड बताने की जरूरत नहीं है, अगर आप एक पॉइंट भी लेंगे तो भी चलेगा, है ना। एक चीज मैं आपको बता दूं यहाँ पर, आई होप आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करेगी, बट मैं एक चीज़ यहीं पर आपको बता दूं। देखिए ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्रैक्टेड रे है, मिजानी यहाँ तक कोई डाउट है? अच्छा अब मैं एक चीज़ बोलता हूँ, अब मुझे पूछिए मिजानी अगर आपको डाउट है। अगर आप यहाँ बैठे हैं, इस मीडियम के अंदर बैठे हैं, और अगर आप टॉर्च से यहाँ से लाइट शाइन करते हैं, अब लाइट जब बाहर जाएगी तो सेम पाथ फॉलो करेगी। मैं रिपीट कर देता हूँ इसको समझने के लिए, दो मिनट आपको लगेंगे बट समझ आ जाएगा तो बात खत्म हो जाएगी। देखिए ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्रैक्टेड रे है, ये एयर है, ये वाटर है। यहाँ तक डाउट है? मैं जानी आप स्विमिंग पूल से बाहर थे, आपने लेजर पॉइंट किया और जो लेजर है वो ऐसे बेंड करके यहाँ नीचे चला गया, यहाँ तक ठीक है। अब मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अगर आप स्विमिंग पूल के अंदर हैं और आप इसी एंगल पे, इसी एंगल पे अगर आप लेजर पॉइंट करेंगे तो बाहर जो लाइट जाएगी ये इसी एंगल पे जाएगी। It will follow the same path, it won't change the path. यहाँ किसी को कोई भी डाउट है तो मुझे रोक लीजिए, बिकॉज ये चीज़ मैं आगे यूज़ करने वाला हूँ। तो मीडियम, दो मीडियम है, उनके बीच में जो भी बेंडिंग है, जब मीडियम वन से मीडियम टू पे लाइट जा रही है और मीडियम टू से जब मीडियम वन पे जब लाइट जाती है तो वो सेम पाथ फॉलो करता है, वो पाथ चेंज नहीं करता। शर्मा जी को डाउट है तो रोकिए। यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक ठीक है। तो फिर से ये फिगर थोड़ा एक बार बनाना सीख लीजिए तो अच्छा रहेगा आपके लिए। अभी नहीं तो नाइन टेंथ में तो करेंगे। मैं समझा देता हूँ कि इसमें हो क्या रहा है। इसमें वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि यार देखो यहाँ से लाइट निकली, जब वो लाइट एयर में आई, जब वो लाइट एयर में आई तो बेंड होगी। अब एक और रूल refraction का सीख लीजिए, refraction का एक रूल और सीख लीजिए, ये भी आपको रटना पड़ेगा। जब ऑप्टिकली रेयर से ऑप्टिकली डेंस मीडियम में लाइट जाएगी तो नॉर्मल की तरफ चिपकेगी। मैं दो तीन बार रिपीट करूंगा, चिंता मत कीजिए। फिर से देखिए, ये रेयर है, ये डेंस है, ये नॉर्मल है, ये इंसिडेंट रे है। अब जब वो डेंस में जाएगी तो नॉर्मल की साथ चिपकने की कोशिश करेगी। मिस जानी को डाउट है? मिस जानी फिर से देख लीजिए, अगर ये एयर होता, ये भी एयर होता, फिर तो ये लाइन सीधी निकल जाती क्योंकि मीडियम सेम है, बेंड ही ना होती। बट अब डेंसर मीडियम में जा रही है, क्योंकि डेंसर मीडियम में जा रही है तो नॉर्मल की तरफ चिपकेगी भैया, ये याद रखिए, ये रख लीजिए, नॉर्मल की तरफ चिपकेगी ऐसे। अब ये एंगल ऑफ refraction है और ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है। यहां तक कोई भी डाउट है तो रोकिए।
मैडम कोई डाउट है? तो इसका मतलब ये हुआ, इसका अपोजिट ये हुआ कि अगर लाइट ये डेंस है, ये रेयर है, अगर लाइट डेंस से रेयर में जा रही है तो नॉर्मल को छोड़ेगी, नॉर्मल से दूर भागने की कोशिश करेगी। कहने का मतलब अगर ये वाटर है और ये भी वाटर होता तो तो लाइट सेम लाइन फॉलो करती, बट क्योंकि ये रेयर हो गया तो अब लाइट ऐसे बेंड करेगी। नहीं समझ में आया भाई? नहीं समझ आया तो रोक लीजिए। मिस्टर जानी शर्मा जी पक्का? इसीलिए क्योंकि यार फ्रैंकली ये सब चीज़ें ना थोड़ी सी मुश्किल होती हैं समझने के लिए, इसलिए ये सब तामझाम आपको दिखाया गया था। And this is one of the best experiments जिसमें शर्मा जी मैं आपको ये वीडियो भेजूँगा, चिंता मत कीजिए। तो अगर आप देखेंगे ये जो लाइट है, ये देखिए यहां से अगर आप ट्रेस करेंगे इसको, हाँ जी हाँ, अरे मैं इसलिए फोन किया था, वो भाई तेरी वेट कर रहा है वहां पर। ये लाइट को यहां से ट्रेस कीजिए, ये देखिए यहां से। तो शर्मा जी देखिए ये एंगल है, ये डेंस मीडियम है, ये रेयर मीडियम है। जब वो रेयर में आई तो उसने नॉर्मल को छोड़ दिया, ये देखिए एंगल बड़ा हो गया। बेजानी नहीं समझ में आया। अरे मैडम पूछ लीजिए, डिफिकल्ट टॉपिक है। हाँ बोलिए। ये लीजिए, यहाँ बैठ जाइए ना, इतना दूर क्यों बैठा? बेजानी क्या पार्ट नहीं समझा? ये लाइट जल रही है इसके अंदर डेंस मीडियम में, ये अब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है क्योंकि अब ये इंसिडेंट रे है, अब ये रिफ्रैक्टेड रे है। मैं जानी यहाँ तक कोई डाउट है? क्योंकि आप डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रहे हैं तो अब जो लाइट है वो नॉर्मल को छोड़ने को छोड़ेगी, उससे दूर जाएगी। तो इसलिए ये जो एंगल आर आपको नजर आ रहा है, this R is greater than angle I. नहीं समझ में आया?
refraction, angle of refraction जो है that is greater than angle of incidence. कोई डाउट है भाई? जानी को डाउट है? अब अगर आप, मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं काफी देर से कि अगर लाइट आप यहां से शाइन कर रहे होते और ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होता, तो जब डेंसर मीडियम में जाती तो नॉर्मल के साथ चिपकती। तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये एंगल ऑफ refraction है। इस केस में जो एंगल ऑफ आई है that is more than angle of R. Sharma ji doubt है तो रोकिए, यहां तक कोई डाउट है? अब यहां मैं एक चीज बोलना चाहता हूं, मैं ज्यादा आपको यहां समझा नहीं पाऊंगा, बट एक बार बोल के मैं बस चुप हो जाऊंगा। ये जो लाइट आप देख रहे हैं ना, ये देखिए, ये लाइट और ये लाइट, अब ये तो बेंड ही नहीं हो रही, नहीं समझ में आया। ये लाइट सीधी चलेगी, मीडियम तो चेंज हुआ था। मैं यहां ज्यादा समझा नहीं पाऊंगा आपको, बट द पॉइंट इज कि सरफेस के नॉर्मल पे अगर इंसिडेंट लाइट हो तो वो बेंड नहीं होती। तो ये जो लाइट है, ये सरफेस के, ये जो सरफेस है ना यहाँ, इसके ये नॉर्मल है, ये 90 डिग्री है। अब ये 90 डिग्री कैसे है वो मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता, बट एक सर्कल की भाई प्रॉपर्टी है कि जो रेडियस होते हैं ना, जो रेडियस होते हैं वो टेंजेंट के हमेशा 90 डिग्री पे होता है। अब मैं इसको ज़्यादा इस रास्ते पे ज़्यादा नहीं जाना, आगे जाना चाहता। यहाँ तक कोई डाउट है तो रोक लीजिए। शर्मा जी कोई डाउट है तो रोक लीजिए। तो मिस्टर जानी ये बता रहे हैं कि सर ये जो फॉर्मूला है ये हमारी बुक में भी दिया हुआ है। अब इसमें न्यूमेरिकल आने की अब शायद आपको अभी कम है, क्योंकि यूजुअली नाइन टेंथ में इसके आता है। आएंगे नहीं आएंगे? हाँ, तो ये इसके नहीं आता, but the point is speed of light in vacuum, speed of light, यार ये वैक्यूम और एयर को ना सेम ही मान लेते हैं। यहाँ तक कोई डाउट है? अब जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका बन जाता है कि भैया, अ, जो जैसे एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि जो डायमंड है वो डेंसर देन ग्लास है, ग्लास से ज़्यादा डेंस है, तो डायमंड जो है मैडम वो लाइट को और भी ज़्यादा बेंड करता है, ग्लास से ज़्यादा बेंड करता है। तो ग्लास से डायमंड अगर जाएगी तो लाइट बेंड होगी। यहाँ तक कोई डाउट है? देखिए लिखा ही हुआ है कि refractive index of diamond is 2.4 और ग्लास इज 1.5। यहाँ तो कोई डाउट है? ओके, अब जी तो यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा। Refraction हो गया बिकॉज, uh, ये स्पीड ऑफ लाइट है यार, आई होप ये सबको पता हो, थ्री इंटू टेन और एट मीटर पर सेकेंड। अच्छा, अब मैं यहाँ एक, एक, एक चीज़ आपको दिखानी है यार। ये देखिए, ये इंसिडेंट रे है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये यहाँ पर एंगल ऑफ refraction है। अब ये देखिए, यहाँ ये वाली सरफेस और यहाँ सरफेस, ये डबल refraction हो रही है। पहले refraction हो रही है एयर से आप ग्लास में आए, फिर यहाँ ग्लास से जब आप एयर में आए तो डबल refraction हुई। और यहाँ एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है, वो इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए जो मैं आपको इसलिए ये, ये वाला लेक्चर भेजा था। ये देखिए, जो लाइट है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है। यहाँ तो लाइट बेंड हो रही है, बट ये देखिए, ये लाइट जैसे डिस्प्लेस हो जाती है। ये इसकी एक लाइन थी और ये डिस्प्लेस होगी, वो दूसरी पटरी पे चलेगी, उसकी पटरी चेंज होगी, वो बेंड भी कर रही है और उसका रेलिंग चेंज होगी। इसको इंग्लिश में बोल दिया जाता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। आपके कोर्स में नहीं है, चिंता मत कीजिए। So there is something called bending. एक तो लाइट बेंड हो रही है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट है भैया। ये फिगर आपके कोर्स में नहीं है, आईबी वालों। शर्मा जी आपको समझ आ गया? भाई तेरे कोर्स में कोई डाउट है तुझे? डबल refraction हो रही है, बेंडिंग ऑफ लाइट हो रही है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट हो रही है, लेटरल लैटरल जो भी आप बोलते हैं इसको। यहाँ तक कोई डाउट है? और यहाँ उसने तीन लेबलिंग की हुई है शर्मा जी, इसको इंसिडेंट बोल रहा है, इसको refraction बोल रहा है और इसको इमरजेंट बोल रहा है। कोई डाउट? Refractive index में कोई डाउट? डेंसर और रेयर, रेयरर मीडियम में कोई डाउट? ये देखिए, air, water, ice, glass, diamond, ये देखिए refractive index में कितना फर्क आ जाता है। मिस्टर जानी कोई डाउट है यहाँ तक? ना भाई, ये इसके कोई यूनिट्स नहीं है, सॉरी, ये मैं आपको बताना चाहिए था। वो ना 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 मैं बताता हूँ। अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। हाँ, ये भी एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है शर्मा जी, ये शायद आपसे पूछा जा सकता है कि भैया refractive index के यूनिट्स क्या होते हैं? मिस्टर अथर्व, refractive index के कोई यूनिट्स नहीं होते because it is a ratio. अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। ये देखिए, ये सिर्फ 1.5 है, ये फोर बाय थ्री है, इसके कोई यूनिट्स नहीं होते। ये जो एन है यार, ये सिंबल है, जबकि कोई यूनिट्स नहीं है इसके। अच्छा क्वेश्चन है शर्मा जी, कोई डाउट है? ये मैं आपको वहाँ बताने की कोशिश कर रहा था कि सिर्फ, सिर्फ एक केस है, अगर लाइट नॉर्मल पे हिट करती है, अगर नॉर्मल पे हिट करती है भाइयों, तो जो लाइट है वो ऐसी की ऐसी बाहर निकल जाती है। ये एक सिर्फ एक वन केस है। उसी तरह उल्टा ग्लास से अगर आप उसको ऐसे करेंगे तो भी वो ऐसी की ऐसी बाहर निकल जाएगी। तो जाने को डाउट है?
ये ल-, ये लाइन मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था, ये यहाँ इंग्लिश में लिखी हुई है, पढ़ लीजिए। Light bends towards normal while travelling from an optical rarer to an optically denser medium. Optically rare से ऑप्टिकली डेंसर। मैं, अ, IGCSE के छात्रों एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। आप जब अपनी बुक में यहाँ पढ़ेंगे, इसने ना यहाँ पर थोड़ा सा एटलीस्ट मुझे कंफ्यूजन लगी, शायद आपको ना लगे, मैं आपको बता देता हूँ कहाँ। जी, ये जो पेज है ना, यहाँ पर शायद यहाँ ये जो लिखा हुआ है ना, you are right I think to do with density, I have looked up book, glass is denser than plastic. यहाँ शायद थोड़ी कंफ्यूजन है, मुझे एटलीस्ट मुझे कंफ्यूजन लगी। But what I am trying to say is कि हम जब लाइट में बात करते हैं तो लाइट में बात करते हैं ऑप्टिकली डेंसर या optically rarer. This density is different from the physical density, this density is different from mass per unit volume. ये वो वाली डेंसिटी नहीं है, ये डिफरेंट है। यहाँ तो कोई डाउट है? ओके। और ये लाइन, ये मैं आपको हिंदी में ये बता रहा था, इंग्लिश में ये लिखा हुआ है, principle of reversibility of light, कि अगर ऐसे ए से बी जाती है तो बी से ए भैया ऐसे ही जाएगी, वो सेम पाथ फॉलो करता है। यहाँ तो कोई डाउट है? ये देखिए, अगर आप ऑप्टिकली रेयरर मीडियम में जाएंगे, शिवी वो दरवाजा बंद है स्टेयर्स वाला, अगर आप ऑप्टिकली रेयरर मीडियम में जाएंगे तो नॉर्मल को छोड़ने की कोशिश करेंगे, दूर जाएंगे आप। कोई डाउट है? यहां पर कुछ ये ऐसे क्वेश्चंस बोलते हैं कि भैया जो मछली है वो आपको लगेगी ऊपर है, बट एक्चुअल में वो मछली जो है वो नीचे होती है, ये उसकी एक्चुअल लोकेशन है, ये उसकी परसीव्ड लोकेशन है। यहाँ पर कई बार वो कुछ ऐसे क्वेश्चन बना देते हैं कि भैया you are shooting in water on a fish but you are not able to shoot, you miss the shot, because आप जो शॉट लगाते हैं आप सोचते हैं कि शायद जब फिश यहाँ पर है, जबकि फिश नीचे होती है। तो कई बार ये एक्सपेरिमेंट्स करा दिए जाते हैं। मैं ट्राई करूँगा नेक्स्ट टाइम आपको दिखा दूँ। So you can take a container, you can take a container जिसमें आप कॉइन नीचे रख दें। You won't be able to see that coin एक सर्टन एंगल पे, you won't be able to see the coin, but जैसे ही आप वाटर डालते हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि जो वाट-, जो कॉइन है it is floating in water, वो कॉइन दिखना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगा आपको दिखा दूँ। तो ये भी कई बार एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। शर्मा जी कोई डाउट है?
अब ये कुछ एक दो चीज़ें तो हमें बहुत सिंपली सिंपली समझ आती हैं, कुछ जो है वो थोड़ी टेक्निकल है। कॉइन का भी समझ आ जाता है, ये ग्लास स्लैब का समझ आ जाता है, टैंक जो है वो शैलो है, आदमी की जो टांगे हैं वो टेढ़ी नजर आती हैं। ये थोड़ा सा टेक्निकल है, ये अलग आपको शर्मा जी समझा दिया जाएगा। कोई डाउट है? मुझे जानी यहाँ तक जो ज्ञान दिया गया उसमें कोई डाउट है? तो हमने कहाँ तक कितना ज्ञान ले लिया हमने? वन थर्टी सिक्स, देखिए page one thirty six, page one thirty seven, page one thirty eight और पेज वन फोर्टी। ओके, अब यहाँ पर एक दो चीज़ें और समझिए, छोटी छोटी बातें। शायद हमारी पहले भी बात हुई है कि there is something called light year. अब लाइट ईयर जो है वो यूनिट ऑफ डिस्टेंस है। क्या है? Unit of distance. तो यून लाइट ईयर का मतलब ये होता है कि एक साल में लाइट जो है वो कितने किलोमीटर ट्रेवल कर सकती है। तो distance is equal to speed into time. तो स्पीड आपके पास है three into ten to power eight metre per second और टाइम जो है वो होगा one year. Of course one year को आप सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि लाइट ईयर कितना होता है। भाई कोई डाउट है तो रोकिए। तो ये लाइट ट्रेवल्स अप्रॉक्सीमेटली इतना kilometre in a year, this is called a light year. तो याद रखिए लाइट ईयर जो है वो यूनिट ऑफ डिस्टेंस है। याद है कोई डाउट? तो ये देख लीजिए आपकी एंड्रोमीडा जो है वो इतने लाइट ईयर दूर है। मिल्की वे का जो डायमीटर है वो इतना है। ये पेज 141 पे और पेज 140 पे ये हमने कवर कर लिया। अब उसके बाद यार ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है वो है total internal reflection का। शर्मा जी आपके नहीं है बट सुन सकते हैं आप। और ये चीज़ जो समझ आती है यार वो ये वाले एक्सपेरिमेंट को देख के समझ आती है, ये वाले ये वाले एक्सपेरिमेंट को देख के आती है। तो मैं एक बार फिर से एक्सपेरिमेंट दिखाता हूँ आपको और समझाता हूँ हो क्या रहा है। Total internal reflection को समझने का ये सबसे अच्छा एक्सपेरिमेंट है। मैं अभी चालू करता हूँ। मिर्जानी ध्यान से अगर आप देखेंगे और अगर आपको चीज़ें समझ आ रही हैं अभी तक की, तो ये देखिए यहाँ ना जो एंगल है वो ट्वेंटी डिग्री है, बट ये देखिए बेंडिंग कितनी हो रही है। यहाँ जो है वो थर्टी फोर डिग्री के आसपास है। ये देखिए, ये बात समझ आ रही है आपको?
अब देखिए मिजानी, यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है। भाई ने बहुत बहुत ही बढ़िया एक्सपेरिमेंट किया है। एक छोटी सी गलती उसने शायद ये कर दी कि उसने मोनोक्रोमैटिक लाइट अगर वो लेता तो ये सुंदर और भी सुंदर हो जाता। मोनोक्रोमैटिक लाइट का मतलब मिजानी ये होता है कि सिंगल कलर वाली लाइट। भाई ने जो ली है वो जो बेसिक लाइट है जिसमें उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो हैं, तो इसलिए आपको यहाँ रेनबो इफेक्ट नजर आ रहा है, वो डिस्पर्शन हो रही है यहाँ पर। तो अगर उसने लेजर बीम ली होती, उसने रेड लेजर ली होती या ब्लू लेजर ली होती, तो उसको एकदम फाइन मोनोक्रोमैटिक सिंगल बेंडिंग नजर आ रही होती। यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये डिस्पर्शन है, लाइट जो है डिस्पर्स करेगी। बट मैं the point that I am trying to make is कि मिस्टर जानी यहाँ देखिए, यहाँ बहुत क्रिटिकल बात है, ये देखिए यहाँ ये जो एंगल है, जो कि फिर से कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है अगर आप समझ पा रहे हैं, ये अराउंड 42 डिग्री के आसपास है, 40-42 डिग्री के आसपास है। जो लाइट है, बिल्कुल ध्यान से देखिए हो क्या रहा है, जो लाइट है वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है एट अ सर्टन एंगल। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, जो एंगल ऑफ refraction है वो 90 हो गया है। नहीं समझ में आया शर्मा जी, नींद आनी शुरू होगी, फिर से देख लीजिए भाई, ये अथर्व तेरा क्वेश्चन बनेगा। जो लाइट है वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रही है एक सर्टन एंगल पे। अगर ये ग्लास है, एक सर्टन एंगल पे अराउंड 42 डिग्री के आसपास जो एंगल ऑफ refraction है वो 90 डिग्री हो जाता है। इस एंगल को मिस्टर जानी आपके सिलेबस में नहीं है बट सुन लीजिए, इसको बोलते हैं critical angle. क्या बोलते हैं? Critical angle. हमारे सिलेबस में नहीं है बट ठीक है, एक वर्ड है critical angle, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग ये है शर्मा जी कि इस, मैं रिपीट करता हूँ हुआ क्या, मैं जो कंडीशंस है ना वो रिपीट कर देता हूँ एक बार। जो लाइट है वो डेंसर से रेयरर मीडियम पे जा रही है, मीडियम ग्लास है, एंगल अबाउट 41-42 डिग्री है, जो एंगल ऑफ refraction है वो 90 डिग्री है।
Light when it goes from denser to rarer medium and the angle of refraction becomes 90 degree, that angle of incidence is called critical angle.
That means it's a constant rate 60 51.
Yes, yes, yes. अगर वो ग्लास है तो वो 41 पॉइंट सम डिग्री होगा। अगर वो क्वार्ट्स है तो उसका अपना कुछ अलग critical angle होगा। अगर वो डायमंड है तो उसका कोई अलग critical angle होगा। बट critical angle वो होता है जहाँ एंगल ऑफ refraction जो है वो 90 डिग्री हो जाता है। यहाँ तक मेरे साथ है। बट हमारे पास we have so much space to go mister Jani. अब जब लाइट यहाँ पर आएगी, ये तो चुप करके बैठ गया 90 डिग्री पे, तो लाइट को अब यहाँ से वापस आना शुरू होना पड़ेगा, जो कि अब आगे होगा एक्सपेरिमेंट में। नहीं समझ में आया? जैसे ही आप critical angle को क्रॉस कर जाते हैं, ये देखिए अब आप critical angle को क्रॉस कर चुके हैं, तो अब refraction होनी शुरू हो गई है। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ reflection. इस phenomena को बोलते हैं total internal reflection. Sharma ji doubt है तो रोकिए, फिर से देख लीजिए मिस्टर जानी। तो total internal reflection T I R, conditions क्या है? Denser to rarer. Angle of incidence जो है should be greater than the critical angle. Critical angle कौन सा था? जिसपे एंगल ऑफ refraction 90 डिग्री था। बात पकड़ में नहीं आई मैं जानी, कुछ समझ नहीं आ रहा। मैडम डाउट है आपका कोई?